हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल तो आज मैं करने जा रहा हूं उन्बॉक्सिंग बोट स्टोन 1214 वाट ब्लुटूथ स्पीकर की इस वीडियो में हम देखेंगे साउंड और बेस कॉलिटी चैक और एंड में आपको बताऊंगा कि मैंने कितने में पर्चेस किया तो चलि है यह एमेजन से तो चलिए खोलते हैं इसको तो फेंट यहां पर देख सकते हैं कि रखा हुआ है बोट स्टोन का बॉक्स तो निकालते हैं इसको बाहर सो फ्रेंड्स मैंने यहां पर ओडर किया था ब्लू कलर और यहां पर आपको दो कलर वेरियंट और देखने को मिलेंगे मरून और ब्लैक बॉक्स की बात करें तो यहां पर कुछ स्पैसिफिकेशन मेंशन है चैसे की बोट सिगनेचर साउंड और आईपी एक्स सेविंग व दूसरी दरफ यहां पर कुछ इसकी स्पैसिफिकेशन मेंशन है जैसे की बैटरी लाइफ अप्टू 9 आवर्स विदाउट RGB और अगर आप RGB आउन करके इसको प्ले करेंगे तो यहां पर आपको बैटरी वेकप साथ गंटेगा मिलेगा नेक्स्ट है यहां पर TWS फीचर इसको कैरी करने के लिए मल्टिपल मोड्स आप इसमें यूज कर सकते हैं जैसे की Bluetooth, Aux, USB और FM रीडियो और यहां पर आपको कंट्रोल्स के साथ माइक भी दिया हुआ है तो चलिए फ्रेंड्स अब इसको निकाल लेते हैं बाहर So friends, यहां पर आप देख सकते हैं कि it is fully covered और sides में यहां पर foams भी लगे हुआ है to protect it from any delivery damages Speaker के साथ में यहां पर एक plastic pouch भी दिया हुआ है तो चलिए खोलते हैं इसको इसमें आपको मिलेगा 1 year warranty card A complete user manual एक product advertisement card एक boat head का sticker यहां पर दिया हुआ एक strap जिसकी quality काफी premium है और है यहां पर एक type C charging cable और आखिर में है यहां पर एक aux cable तो चलिए फ्रेंड्स अब इसको निकाल लेते हैं प्लास्टिक से बाहर तो फ्रेंड्स यह है हमारा boat stone 1214 watt bluetooth speaker build quality की बात करें तो यह मुझे काफी बढ़िया लगी यहां पर जो matte finish दिया हुआ है यह काफी जादा smooth है and it looks very durable तो चलिए फ्रेंड्स सब बात कर लेते हैं controls की तो यहां पर आप देख सकते हैं कि both logo के साथ on and off switch button दिया हुआ है उसके नीचे यहां पर है voice assistant active करने के लिए button फिर है यहां पर TWS true wireless stereo इसको press करके आप दो devices pair कर सकते हैं उसके बाद है यहां पर play pause करने के लिए button और फिर है mode change करने के लिए button यहां पर आप Bluetooth FM Radio AUX जैसे mode change कर सकते हैं और यहां पर button दिये हुआ है volume up and down करने के लिए port का यहां पर एक Alexis section दिया हुआ है यहां पर एक USB port आपको देखने को मिलेगा एक charging port है reset करने के लिए और AUX के भी लगाने के लिए यहां पर आपको port देखने को मिल जाएगा और surface को अच्छे से hold करने के लिए यहां पर anti-slippery rubber straps दी हुई है sides में यहां पर दिया हुआ है boat logo के साथ pace radiator so friends अगर आप इसको carry करना चाहते हैं तो दियोए strap को आप बड़ी ही असानी से यहां पर लगा सकते हैं तो चले friends अब इसको on कर लेते हैं so friends अब इसको on कर लेते हैं so friends से on हुआ एक thumping sound के साथ which was quite impressive और इसकी RGB light भी on है जैसा कि आप देख सकते हैं power button के around भी एक LED light दी हुई है और नीचे दिया हुआ है battery indicator तो चले friends मैं इसको फटाफट connect कर लेता हूं अपने mobile से यहां पे आप देख सकते हैं available devices में आ रहा है stone 1200 तो मैं इसको ब्रेस करके phone से pair कर लेता हूं so friends let's play some song to check the pace and the sound quality but friends आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है then please subscribe to my channel and also press the bell icon ताकि जैसे ही मैं video upload करूँ आपको notification आ जाए and please hit the like button and also share this video it motivates me a lot so friends आप चेक कर लेते हैं इसकी sound quality the so कर दो कर दो कर दो कर दो 5 I must say the sound at the bass quality is really great and bass radiator movement and RGB light are fun to watch so if you are looking to buy a stylish speaker with great sound and bass quality with RGB lights USB aux and FM functionality then you should go for it I ordered it from Amazon at a price of $3499 but here on sale or lightning deals चलती रहती है so current price जाने के लिए आप description पे दियो गए link को press करके देख सकते है so friends ऐसे ही tech unboxing के लिए मेरे चैनल को subscribe जरूर करे and also like and share this video और आपको इस वीडियो कैसे लगी please comment box में जरूर बताए thanks for watching